नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Qatar में होने वाले चुनाव के बारे में। खाड़ी देशों में Qatar एक बहुत ही डेवलप्ड इकोनॉमी है और यहां पर डेमोक्रेसी की सुगबुगाहट पूरे क्षेत्र के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज है। तो यहां पर आखिर ऐसा क्या अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट हुआ है? तो देखिए, पिछले महीने यानी कि मई 2021 में Qatar की कैबिनेट ने ड्राफ्ट लॉ अप्रूव कर दिया है Shura Council इलेक्शंस के लिए। तो Shura Council जो है ये वहां की वो काउंसिल होगी जो कानून बनाएगी, लेजिस्लेट करेगी और इसमें सदस्यों को चुनकर भेजा जाएगा। तो इसी के इलेक्शंस के लिए अब कानून बना दिया गया है। अब जैसे ही मैंने चुनाव की बात करी तो आप में से कई लोगों के दिमाग में ये सवाल आया होगा कि हमने तो सुना है ईरान में चुनाव होते हैं, इजिप्ट में चुनाव होते हैं, तो ये सारे कंट्रीज भी तो अरब कंट्रीज हैं, ये भी तो Gulf कंट्रीज हैं। तो देखो, इनमें थोड़ा सा फर्क है। अगर आप ज्योग्राफिकली देखें तो पर्शियन Gulf के आसपास के सारे देश Gulf देश या खाड़ी देश कहलाते हैं, लेकिन इनमें एक बहुत बड़ा डिफ्रेंसिएशन है। ईरान को छोड़कर ये बाकी जितने भी देश हैं ये मोस्टली जीसीसी का हिस्सा है। जीसीसी यानी कि Gulf कोऑपरेशन काउंसिल, और आज के समय में जियोपॉलिटिक्स में मोस्टली इन जीसीसी देशों को ही खाड़ी देश कहा जाता है, इन्हीं को Gulf कंट्रीज कहा जाता है। ईरान को इसमें शामिल नहीं करते और अमूमन इराक को भी नहीं करते हैं, क्योंकि ये दोनों ही जीसीसी के मेंबर नहीं है। इनफैक्ट ईरान और जीसीसी के ज्यादातर सदस्यों में मेनली सऊदी अरेबिया के बीच में एक शीत युद्ध भी चल रहा है। हाँ, ईरान में डेफिनेटली डेमोक्रेसी है, वहां की जो मजलिस है उसमें चुनाव होते हैं और उसमें तो इनफैक्ट पांच प्रतिशत सीटें सीटें नॉन मुस्लिम्स के लिए भी रिजर्व्ड हैं। लेकिन ईरान की सरकार जो है उसकी अपनी अलग दमनकारी नीतियां हैं, जिसके कारण वो डेमोक्रेसी इंडेक्स पर बहुत ज्यादा हाई रेट रैंकिंग उसकी नहीं आ पाती है। अगर हम वाइडर अरब कंट्रीज की बात करें तो उत्तरी अफ्रीका, यहाँ पर अरेबियन पेनिनसुला, इराक, लेवांट वाला क्षेत्र, यहाँ हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये सब मिलाकर अरब वर्ल्ड बनाते हैं। तो इनमें से कई देशों में चुनाव होते हैं, जैसे इराक में चुनाव होते हैं, सीरिया में चुनाव होते हैं, यहाँ पर इजिप्ट में भी चुनाव होते हैं, कई देशों में चुनाव होते हैं, लेकिन इनमें से कोई भी देश खाड़ी देश नहीं कहलाता है। आप समझ रहे हैं डिफरेंशिएशन क्या है? जो मैंने आपको जीसीसी बताया है, तो आज के समय में हम खाड़ी देश इन्हीं देशों को कहते हैं जो जीसीसी का हिस्सा है और इनमें कहीं पर भी चुनाव नहीं होते, कहीं पर भी डेमोक्रेसी नहीं है। लेकिन जो अरब वर्ल्ड है उसमें काफी जगह डेमोक्रेसी है, कई देशों में चुनाव होता है। पैलेस्टाइन में भी चुनाव होते हैं, लेकिन पैलेस्टाइन एक नॉन मेंबर ऑब्जर्वर स्टेट है यूनाइटेड नेशंस में, ठीक है। यमन जो है ये एक Gulf स्टेट नहीं है, अरब है लेकिन Gulf स्टेट नहीं है, ये एक इंपॉर्टेंट डिफरेंशिएशन है, याद रखिएगा। So it is not a part of the GCC. यहाँ पर यमन जो है जीसीसी का हिस्सा नहीं है और यमन में तो काफी सालों से गृह युद्ध के हालात हैं। तो अब बात करते हैं हम इन Gulf कंट्रीज की, जिनको हम आ, हमारे पॉपुलर इमेजिनेशन में खाड़ी देश या फिर मिडिल ईस्ट कहते हैं, क्योंकि भारत से कई लोग यहाँ पर नौकरियों के लिए जाते हैं, जॉब्स के लिए, और बहुत बड़ी आ, भारत की डायस्पोरा यहाँ पर रहती है। तो ये जो अरब मोनार्कीज हैं इनमें से लगभग सभी में जो डिसीजंस हैं वो टॉप लेवल पर राज परिवार के द्वारा लिए जाते हैं। तो ज़्यादातर देशों में एक राजा या अमीर है और वो ज़्यादातर डिसीजंस लेते हैं। इनमें से कई देशों में आ, कुछ जगह कुछ काउंसिल्स हैं जिनको कहा जाता है शूरा। शूरा का मतलब ही यही होता है एक एडवाइजरी बॉडी, एक एडवाइजरी काउंसिल। तो ये जो शूरा काउंसिल्स हैं ये राजा को या राज परिवार को असिस्ट करती हैं, लेकिन इनके पास कोई बड़ा डेवलप डेमोक्रेटिक पावर नहीं है। और इनमें से ज़्यादातर कंट्रीज पर यह आरोप लगता है कि इनके जो लेबर लॉज हैं वो अब्यूजिव हैं और कई सारे रिलीजियस कानून जो हैं वो बहुत ही ऑर्थोडॉक्स हैं। लेकिन अरब स्प्रिंग के बाद से 2011 के बाद से यहाँ पर भी बदलाव की हवा चल पड़ी है और इसी के कारण Qatar जैसे देशों में अब ये बड़ा बदलाव आ रहा है। तो Qatar की लोकेशन सबसे पहले समझ लो, ये है Qatar. यहाँ पर सऊदी अरेबिया के साथ इसका लैंड बॉर्डर है और किसी के साथ इसका जमीन पर बॉर्डर नहीं है, सिर्फ एक सऊदी अरेबिया के साथ इसका बॉर्डर लगता है। और इसीलिए जब 2017 में सऊदी अरेबिया ने इसे ब्लॉकेड कर दिया था, जीसीसी देश और Qatar के बीच में एक झगड़ा हो गया था 2017 में, उसके बाद तीन सालों तक Qatar ने इनके साथ अपने रिश्ते कायम नहीं रखे थे। 2020 में जाकर फाइनली ये रिलेशंस इनके नॉर्मल हुए हैं। तो ये है यहाँ पर कुवैत, ये है यहाँ पर बहरीन, ये है Qatar, ये है यूएई जिसको हम आमतौर पर दुबई कहते हैं, लेकिन दुबई यहाँ पर एक एमिरात है, it is one of the nine Emirates. ये है ओमान, तो ये और सऊदी अरेबिया ऑफ कोर्स। तो ये सारे जीसीसी कंट्रीज हैं। ये है Qatar की लोकेशन, ज्योग्राफिकली इस पर डायरेक्ट सवाल पूछा जा सकता है। अब आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि आप मुझे Unacademy ऐप पर इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं और सोशल मीडिया पर मेरा सभी जगह हैंडल है mahipal rathore। लेक्चर का पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल pathfinder underscore UPSC में मिल जाएगा। हर रविवार को ग्यारह बजे Unacademy Combat होता है। कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप Unacademy की तरफ से स्कॉलरशिप जीत सकते हैं अगर आप टॉप फाइव हंड्रेड रैंक में स्थान प्राप्त करते हैं, और साथ ही आपकी जो prelims की प्रिपरेशन है उसको बूस्ट मिलेगा, आप अपने prelims के स्कोर को बेहतर बना सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको केवल एक UNLOCK CODE यूज करना है and this is the code. 19 मई को Qatar की कैबिनेट ने एक कानून पारित किया जिसके तहत अक्टूबर के महीने में वहां की Shura Council के इलेक्शंस को ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। Shura Council लगभग सभी अरब मोनार्कीज के अंदर होती है, लेकिन वहां पर इसके लिए चुनाव नहीं होता। इसमें जो सदस्य होते हैं वो अक्सर राज परिवार के ही सदस्य या फिर हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं। Qatar में भी एक Shura Council है जो 1970s से एग्जिस्ट कर रही है। इसमें पहले 30 मेंबर होते थे, बाद में बढ़ाकर 45 किए गए। अभी जो 45 मेंबर्स हैं इनमें से अब 30 का चुनाव होगा और 15 अभी भी वहां के अमीर के द्वारा, यानी कि वहां के जो राजा हैं उनके द्वारा डायरेक्टली अपॉइंट करे जाएंगे। Qatar पिछले कई सालों से कोशिश कर रहा है कि डेमोक्रेसी की तरफ कदम बढ़ाए जाएं। 2003 में वहां पर एक नया संविधान लाया गया था और उसमें यह कहा गया था कि Shura Council में इलेक्शंस होंगे, लेकिन इनको 18 साल लग गए इलेक्शंस करवाने में, क्योंकि हर बार कुछ ना कुछ रीजन से ये चुनाव स्थगित होते गए, पोस्टपोन होते गए। तो अभी तक Qatar के लोग केवल म्यूनिसिपल इलेक्शंस में वोट कर सकते थे और पॉलिटिकल पार्टीज पूरी तरह से बैंड थी।
Qatar में एक और खास बात यह है कि वहां पर लोकल पॉपुलेशन केवल 10% है, तो वहां पर रहने वाले जो 28 लाख लोग हैं उनमें से केवल 2.5 से 3 लाख लोग कतारी हैं, बाकी सभी लोग विदेशों के हैं। विदेश में भी ज़्यादातर सब साउथ एशिया जैसे कि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे देशों के हैं, वो सभी लोग वहां पर जाकर काम कर रहे हैं, इकोनॉमी के कारण, जॉब के कारण वहां पर रहते हैं। तो Qatar एक बहुत ही गैस रिच स्टेट है, तो फॉरेन वर्कर्स मोस्टली यहाँ पर मैनुअल वर्क करते हैं और जो Qatar के लोकल लोग हैं वो ज़्यादा मैनुअल वर्क में इन्वॉल्व नहीं है, they are mostly into management etcetera, या फिर वो बिजनेसेस को ओन करते हैं। तो ऐसा ही सिस्टम लगभग सभी Gulf अरब स्टेट्स में है। सऊदी अरेबिया, ओमान, यूएई, इन सब में एक Shura Council या एडवाइजरी काउंसिल है, लेकिन कहीं पर भी डायरेक्ट चुनाव नहीं होते। यूएई की काउंसिल में कुछ सीटों के लिए चुनाव होता है, लेकिन वो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड चुनाव है, उसमें वोट केवल वो लोग डाल सकते हैं जो राजा के द्वारा अप्रूव्ड हैं। तो जिसको यूएई के अमीर कहते हैं कि ये वोट डाल सकता है, mostly they are all top level officers और they are all members of the royal family, तो केवल वही लोग वोट डाल सकते हैं। तो ऐसे में ये भी कोई फ्री एंड फेयर चुनाव नहीं है, आम जनता को वोट करने का अधिकार नहीं है। कुवैत और बहरीन में भी इलेक्टेड पार्लियामेंट्स हैं, लेकिन इन पार्लियामेंट के पास कानून बनाने का सर्वोच्च अधिकार नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, Qatar में यह अधिकार दे दिया जाएगा। तो देखो, जैसे भारत में क्या है कि हमारे पास पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट क्या करती है, कानून बनाती है। पार्लियामेंट से ऊपर भारत में कोई भी बॉडी नहीं है, देश का सर्वोच्च कानून जो भी होगा वो पार्लियामेंट के द्वारा, संसद के द्वारा बनाया जाएगा। कुवैत और बहरीन जैसे देशों में ऐसा नहीं है, वहां पर टू सम एक्सटेंट इलेक्शंस होते हैं उनकी पार्लियामेंट के या काउंसिल के, लेकिन जो फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर है वो अल्टीमेटली रूलर के पास होता है। तो कोई भी कानून अगर इनके द्वारा बना भी दिया जाए और रूलर को पसंद नहीं आया तो वो तुरंत अगले दिन ही खारिज किया जा सकता है। इसीलिए ये ट्रू पार्लियामेंट नहीं है, इसके पास सच्चे कानूनन अधिकार नहीं है, लेजिस्लेटिव पावर्स इसके पास नहीं है। तो Qatar इसको बदलने जा रहा है। तो Qatar के जो अमीर हैं शेख तमीम बिन हमाद अल थानी, इन्होंने ये डिसाइड किया पिछले साल 2020 में कि हम चुनाव करवाएंगे 2021 में अक्टूबर के महीने में, और इसमें जो एडवाइजरी काउंसिल होगी इसको ये अधिकार होगा कि वो कानून बना सकती है, लेजिस्लेट कर सकती है। तो फाइनली 17-18 साल के डिले के बाद ये चुनाव होने वाले हैं और 20 मई को इस चुनाव को करवाने के लिए जो ड्राफ्ट लॉ है वो भी अप्रूव कर दिया गया, पब्लिश कर दिया गया है। तो अब तो ऑलमोस्ट तय है कि चुनाव होने वाले हैं। अब ये चुनाव कंडक्ट कैसे होंगे, इसके लिए इन्होंने ड्राफ्ट लॉ में डिटेल जानकारियां दी है। तो पहली बात तो ये कहा गया है कि जो भी सरकारी एम्प्लॉइज हैं वो अपने आप को नॉमिनेट कर सकते हैं Shura Council के लिए, और अगर वो नॉमिनेट हो भी जाते हैं तो वो अपनी जॉब भी रख सकते हैं। तो इलेक्ट होकर आप Shura Council में भी रह सकते हो और जॉब भी अपनी रख सकते हो। जो वोटर रजिस्ट्रेशन है उसके लिए डिटेल प्रोसेस बताया गया है, इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रेशन होगा। जो कैंडिडेट चुनाव लड़ेंगे उन पर एक स्पेंडिंग लिमिट होगी, वो 2 मिलियन कतारी रियाल से ज़्यादा पैसा खर्च नहीं कर सकते अपने कैंपेन पर, और ये पैसा भी कहाँ से आएगा इसके बारे में उनको जानकारी देनी होगी सरकार को, और ध्यान रखा जाएगा कि ये पैसा इलीगल तो नहीं है।
अब Qatar और ज़्यादातर अरब देशों में ट्राइबल या सेक्टेरियन पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा होती है, तो अपनी अपनी ट्राइब के लिए लोग वोट करते हैं या फिर अपनी ट्राइब का भला देखते हैं। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं उनको ये साफ तौर पर कहा गया है कि आप ट्राइबल या सेक्टेरियन रिटोरिक का इस्तेमाल नहीं कर सकते, यानी आप ऐसे वोट नहीं मांग सकते कि मेरे ट्राइब के लोग हो मुझे वोट दे दो, ये सब आप नहीं कह सकते। Public moral, tradition, religious, social values को आपको सबका सम्मान करना होगा, और अगर इनके खिलाफ जाकर कोई कैंडिडेट अनर्गल बयान देता है तो फिर उसको बैन कर दिया जाएगा इस कानून के तहत। यानी कि जैसा हमारे यहाँ पर आरपीए है उसी प्रकार का कुछ मतलब शुरुआत इन्होंने भी कर दी है। तो ये इनका एक तरह का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है 1951 का, मतलब सेम नहीं है, लिख मत देना कहीं पर, ये बस आपको बता रहा हूँ। इस ड्राफ्ट लॉ में यह भी कहा गया है कि पब्लिक और प्राइवेट मीडिया जो है वो इम्पार्शियल कवरेज देगा, सभी कैंडिडेट्स को बराबर कवरेज दी जाएगी। Ministers, members of the judiciary, members of all military agencies, central municipal council, ये चुनाव नहीं लड़ सकते। तो सरकारी कर्मचारी तो लड़ सकते हैं, लेकिन जो जुडिशरी मंत्री हैं और जो मिलिट्री एजेंसीज के अंदर सदस्य हैं वो चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। चुनाव को सही तरीके से संपन्न कराने के लिए जुडिशियल बॉडी की तरफ से एक जज को अपॉइंट किया जाएगा, और ये ध्यान रखेंगे कि वोटिंग में कहीं धांधली नहीं हो रही है, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही। अगर इस तरह की गड़बड़ करते हुए कोई भी कैंडिडेट पाया गया तो उसके खिलाफ सीवियर पेनल्टी का प्रावधान है। अब ये सब कुछ सिग्निफिकेंट क्यों है? देखिए, Qatar का एक विजन 2030 डॉक्यूमेंट है जिसके तहत वो बता रहे हैं कि 2030 तक हमें कहाँ पहुंचना है। इसमें इन्होंने साफ तौर पर लिखा है कि हमें पॉलिसी मेकिंग में जनता का सहयोग बढ़ाना है, public participation in policy making और अकाउंटेबिलिटी इन लेजिस्लेटिव प्रोसेस, यानी कि जो कानून बनाएगा वो जनता के प्रति जवाबदेह होगा, अकाउंटेबल होगा। तो ये कैसे हो सकता है? ऑफ कोर्स चुनाव के थ्रू, डेमोक्रेसी के थ्रू, पार्लियामेंट के थ्रू। तो इसीलिए ये शूरा के सदस्यों के में अब 45 में से 30 सदस्य चुनकर आएंगे, जिससे कि थोड़ा सा डेमोक्रेटिक प्रोसेस शुरू होगा। Shura Council के एग्जिस्टिंग पावर्स को भी थोड़ा सा बढ़ाया जाएगा ताकि वो पॉलिसी को ज्यादा इंप्लीमेंट कर सकें। तो कुल मिलाकर Qatar इंश्योर कर रहा है कि देश में जो कानून बनाने वाली संस्था है वो विल ऑफ द पीपल, यानी कि जनता की जो चाहत है उसको फॉलो करे, जनता जो चाहती है, जनता की जो मर्जी है उसको रिस्पेक्ट करे। और वो कब पॉसिबल होगा? जब शूरा में, चुनाव में आम लोग वोट कर सकें और साथ ही साथ आम लोग पहुंच भी सकें। तो ये दोनों ही चीजें यहाँ पर इंश्योर करी गई हैं। तो यहाँ पर सभी नागरिक Shura Council मेंबर के लिए चुनाव लड़ सकते हैं, केवल जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है या फिर अगर कोई आर्मी में है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता। और ये चुनाव फ्री एंड फेयर रहे, यानी कि यहाँ पर कोई ट्राइबल एफिलिएशन के बेसिस पर कॉन्स्टिट्यूएंसीज ना बन जाए, इसके लिए इन्होंने बहुत ध्यान रखा है, क्योंकि Qatar में और सऊदी अरेबिया जैसे देशों में ट्राइबल एफिलिएशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे भारत में आप देखोगे कि जाति आधारित पॉलिटिक्स बहुत होती है, उसी प्रकार से अरब देशों के अंदर जो पॉलिटिक्स है वो काफ़ी हद तक ट्राइबल एफिलिएशन पर बेस्ड होती है। तो इसको तोड़ने की कोशिश करी है Qatar की सरकार ने कि ये ट्राइबल एफिलिएशंस यहाँ पर बनना शुरू ना हो जाए, सबको बराबर रिप्रेजेंटेशन मिले इस Shura Council में।
अब ये चुनाव जो है एक और बैकड्रॉप में आपको देखने चाहिए। 2017 में सऊदी अरेबिया और अन्य जीसीसी देशों ने Qatar के साथ अपने रिश्ते तोड़ लिए थे। इनफैक्ट बॉर्डर को भी ब्लॉक कर दिया था सऊदी अरेबिया ने, और इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन ये माना जा रहा था, जो मतलब ऊपरी तौर पर कोई कह नहीं रहा था लेकिन समझा यही जा रहा था कि Qatar चुनाव करवाना चाहता है और दूसरे जीसीसी देश चुनाव नहीं चाहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर Qatar करवाएगा तो फिर पड़ोसी देशों पर भी दबाव बनेगा कि आप भी चुनाव करवाओ। तो ऐसे में ये लोग नहीं चाहते थे कि Qatar भी चुनाव कराए, कोई चुनाव ना कराए, जैसा चल रहा है मोनार्की वैसा चलने दो। इसीलिए ये सभी Qatar पर दबाव बनाने के लिए ये वाला काम इन्होंने किया था ब्लॉकेड का। लेकिन अल्टीमेटली 2020 में जाकर, 2020 के अंत में जाकर ये ब्लॉकेड हटा दिया गया है और अब रिश्ते नॉर्मलाइज हो रहे हैं। लेकिन अब ब्लॉकेड हटाने के बाद जब Qatar ने चुनाव की घोषणा कर दी है तो अब ये समझा जा रहा है कि Qatar अपने पड़ोसियों के दबाव में नहीं आया है, जीसीसी देशों में खास करके सऊदी अरेबिया के दबाव में नहीं आया है और इंडिपेंडेंटली काम कर रहा है। So now it is coming out of the shadows of its Arab neighbours. तो अपने पड़ोसियों की शैडो से, खास करके सऊदी अरेबिया अपने बड़े भाई की शैडो से बाहर आ रहा है। और Qatar में 2022 का फीफा वर्ल्ड कप भी होने वाला है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है। तो ऐसे में Qatar में डेमोक्रेसी आ रही है, फीफा वर्ल्ड कप आ रहा है, so the future for Qatar is looking good. तो इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपको इसका पीडीएफ इन दोनों टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप 2022 या 23 UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy पर आप भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के कोर्सेज हैं। इन दोनों ही कोर्सेज में आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप कोड MAHIPAL यूज करते हैं वाइल परचेजिंग द Subscription. तो आपको ये वाली प्राइसेस पे नहीं करनी है, you have to pay this price. तीन फ्री टेस्ट सीरीज चलाई जाती हैं प्लेटफॉर्म पर, तो pathfinder टेस्ट सीरीज का जो लिंक है वो आपको नीचे कमेंट में, पिन कमेंट में मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए, इस कोड को यूज करके आप फ्री में टेस्ट सीरीज को अवेल कर सकते हैं। हर हफ्ते यहाँ पर रेगुलरली टेस्ट होते हैं, फुल लेंथ टेस्ट भी होंगे आगे चलकर जैसे जैसे prelims नजदीक आएगा। Thank you very much for watching this, have a great day.